आए प्लाए पेशले क्लास के अंदर हम लोगों ने से नियौन एक रही है आज की लाइट रहता है अध्याव स्थे लूज़ दिसरे कि लैट तो हमारे पास बहुत सणे कर देखां औहां ती है ऐसे बहुत सारे आप लोगों को इसके अंदर मिल लेंगे और इसके लावा हम यहां से इसको चेंज भी कर जाकते हैं mm इंचीज फेट हम मालो हमें किसी ने बोला है कि हमें एक डिजाइन बनाना है जिसका साइज है 12 x 18 इंच तो हम यहां से इसको इंच में कर लेंगे और यहां से करेंगे 12 x 18 यह हमारा 12 x 18 का साइज बन गया इसके उपर हम डबल क्लिक करेंगे यह हमारा एक ऑब्जेक्ट आ गया है यहां से इंच में हो गया है और अगर हम इसे फिट के अंदर देखना हो तो फिट के अंदर हम इसको क तो मैं आपको पहले स्केल निखा देता हूं तो यह है स्केल और इसके नीचे आप लोग जो देख रहे हैं बड़े-बड़े अक्षरों में लिखा हुआ है एक दो तीन चेया त्माच्छे स्ताथ आट नौटस के आरा बारा याने की बारा इंच और एक फिट के अंदर होते ह हम और जो आप लोग ऊपर देख रहे हैं उपर के सेक्षिन के अंदर तो यहां से स्टार्ट करें हम और इस एक पर जाएं कि हो गया है हमारा 10 mm और 10 mm यानि की कि 1 cm में देखेंगे तो यह 3 cm नीचे की बात करें तो यहां तक 1 इंच गर दो इंच 3 4 5 इस तरह से चलता चला पूरा है कि इसका पूरा नہरो पड़ाई कितनी है इसके ओपर से यहां तक टेट किसा अफ़ो यह इस चोड़ा list हैut कितने इंच या सेंटिमीटर में आनी चाहिए ताकि हमारा यहां पर कॉंटेंट ना कटे तो कॉंटेंट ना कटे इसलिए हमें मैटर भी थोड़ा सा नीचे रखना पड़ेगा यह मालो हमारे पास कोई एक बॉक्स का डिजाइन आता है बनाने के लिए सब्सक्राइब कितनी है यह मैजरमेंट करनी पड़ेगी इसकी हाइट कितनी है इसका मेजरमेंट करना पड़ेगा यानि कि क्या होगा हमारा लैंट विट और हाइट और इसे मेजरमेंट करने की जुड़त नहीं कि जितनी हमारे विट होगी इसका यह उपर वाला लैप होगा और इसी तरह से इसके लावा और भी ऐसे बहुत सारे बॉक्सिस होते हैं जो अलग अलग टाइप्स की होते हैं उनका साइज भी हमें मैनुली स्केल से लेना बढ़ेगा हमें आपको इंच के बारे में बता देता हूं कि इंच के अंदर जो वैल्यू थी यह कितनी होती है सबसे पहले हम यहां पर लेकर आते हैं अपना स्केल यह रहा हमारा स्केल इसको हम लेकर आए यहां पर प्लेस किया इसकी हम औरिंटेशन चेंज कर लेते हैं यहां पर इसको घुमा लेते हैं और इसको भी घुमा लेते हैं अब मैं आपको इसकेल जो अभी समझा रहा था वह स रीख एक इंच 1 इंच बराबर सूथ एक इंच में यह जो हैं इनको सूथ की वैल्यू बोलते हैं अक्वा इस घेड़ दो तीन चार या चार पर आ गया हमारा आधा इंच 30.67 साध्याक पिर साध्यासाथ फिर आर्ट द्रा सूथ में हमारी एक इंच की वैल्यू आ गई अब मैं इसकी आपको वैल्यू बता रहेता हूं जीरो पॉइंट सिक्स सैवन बराबर यह हो गया हमारा हाफ सूथ ठीक है तो अभी मैं हाफ को यहां पर नहीं लूँगा मैं यहां से जीरो पॉइंट वण टुफ फवाई जीरो पॉइंट का यहां कि एक सूथ हो गया हमारा एक सूथ कितना यह वाला पॉइंट एक सूथ सूथ फिर तीन सूथ फिर चार सूथ चार सूत हो गया हमारा इंच तरह से प्लस करते जाएंगे अब इसमें हम 0.25 और प्लस करेंगे तो यह हो गया हमारा दो-सूथ कि इसी तरह से 0.275 पराबर तीन यह हो गया हमारा तीन सू फिर चैक इसको हम बोलेंगे 0.5 को बोलेंगे 1.5 एंच हो जाए फिर इसमें हम प्लस करेंगे 0.625 हो जाएगा यानि कि 5 सूट फिर प्लस करेंगे 0.75 हो जाएगा अब ये और इसको बोलेंगे हम 6 सूट अब हम इसमें प्लस करेंगे एक सूट तो ये हो जाएगा हमारा कितना साथ सूट यानि कि 875 बराबर साथ सूट फिर प्लस करेंगे तो हमारा होगा ये एक इंच आठ सूट को मिलाकर बना एक इंच फिक है तो ये जो वैल्यू है ये मैंने आपको बताई इसको प्लस करते जा जब यह 8 मिल जाएंगे तो बनेगा एक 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 और इसके बाद मैंने आपको इसकी हाफ वैल्यू भी बताई इसकी वाटर वैल्यू भी बता लेता हूं 0.033 आप उपर वाले की मैं बात कर लेता हूं यह मैंने भी आपको बताया है यहां से यहां तक हम देखेंगे तो एक सेंटिमेटर और यहां से यहां तक अगर हम मेजर करेंगे तो होगी हमारा 20 mm और इसी तरह से यह सारा आगे चलता जाएगा स्केल जो है बहुत इंपोर्टेंट होता है यह आप लोगों को आना चाहिए अगर आप लोगों को इसके बारे में नहीं पता है तो जो मैंने आपको वैल्यू बताएं यह आपको याद करने पड़ेगी क्योंकि अगर आप फूचर में कुछ पैकेजिंग का काम करने जा र हम लोग सीखेंगे की टाइप सेटिंग किस तरह से करनी होता है टाइप सैटिंग एक बहूत इंपो टेंट हो अपर रिज्म की में अपनी नैंच्ट क्लास